गुड मॉर्निंग गाइस। सबसे पहले वर्ड पर कमांड कीजिए। अगर वर्ड पर कमांड हो गया तो इंग्लिश बोलने से कोई आपको रोक ही नहीं सकता है। आज मैं एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसके मदद से आप खुद से हजारों वर्ड बना सकते हैं। जैसे throughout, throughout एक प्रीपोजिशन है प्लस डॉट डॉट डॉट। सबसे पहले जानिए गाइस कि throughout का हिंदी क्या होता है। throughout मतलब होता है भर, और डॉट डॉट के जगह पर जब english word भरेंगे तो कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। लेकिन english word बनाने से पहले मैं चाहूंगा कि हिंदी में कंसेप्ट क्लियर कर दूं। जैसे आप लोग डेली बात करते हैं तो बोलते हैं दिन भर, रात भर, सप्ताह भर, महीना भर, सालों भर, जीवन भर। तो इसकी अंग्रेजी क्या होगी? भर की, throughout. अब चलिए जो है english word बनाते हैं ताकि इंग्लिश में कंसेप्ट क्लियर हो जाए, क्योंकि बोलना तो इंग्लिश है हम लोगों को। जैसे throughout द डे मतलब दिन भर, और यही कह दिया जाए कि throughout द नाइट रात भर, कहा जाए कि throughout द वीक सप्ताह भर, throughout द मंथ मतलब महीना भर। महीना का नाम भी रख सकते हैं, जैसे throughout जनवरी, जनवरी भर, throughout फरवरी, फरवरी भर, throughout मई, मई भर, throughout जून, जून भर। तो आप जो है आप मंथ का नाम भी रख सकते हैं इस तरह से वर्ड बनाने के लिए, जब इंग्लिश बोलने की जरूरत पड़ेगी। कहा जाए कि throughout द ईयर सालों भर, साल का भी नाम रख सकते हैं, जैसे throughout 1947, throughout 1950, इस साल का नाम भी रख सकते हैं अगर आपको बोलने की आवश्यकता पड़ी तो। ओके, कहा जाए कि throughout द लाइफ मतलब जीवन भर। जैसे देखिएगा शादी ब्याह में लोग कस्में खाता है कि मैं जीवन भर तुम्हारे ख्याल रखूंगा, मैं जीवन भर तुम्हारा साथ दूंगा। तो ये सारा जो है वर्ड जो है समझ में आ गया।
कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। अब मैं चाहूंगा कि इन सारे वर्ड्स पर जो है सेंटेंस बनाऊं। जैसे अब जो भी वर्ड बनाना हम लोग सीखे हैं उन्हीं वर्ड के मदद से छोटा-छोटा सेंटेंस बनाएंगे। जैसे हिंदी में बोलते हैं ना कि वह दिन भर काम करती है, मेरी मम्मी दिन भर किचन में काम करती है, मैं रात भर पढ़ता हूँ, मैं दिन भर पढ़ता हूँ, बच्चे दिन भर खेलते हैं। कहा जाए कि हमारे किसान सालों भर खेत में काम करते हैं, वह दिन रात रोती है पता नहीं किसके याद में, शायद किसी से उसको मोहब्बत हो गया है, लेकिन शायद मोहब्बत का अंजाम उसको पता नहीं। अगर अंजाम देखना हो तो गजनी देख लो, तेरे नाम देख लो, या अजय देवगन का दिल वाले देख लो। इन तीनों मूवीज से आपको पता चल जाएगा कि मोहब्बत का अंजाम क्या होता है। ओके गाइस, तो इसी तरह से आप हिंदी में जो सेंटेंस बोलते हैं उसको अंग्रेजी में बनाने का प्रयास कीजिए। जैसे आप बनाइए कि वह दिन भर रोती है, तो कहेंगे कि सी विप्स, वह रोती है और दिन भर, तो क्या कहेंगे? throughout the day. कहा जाए कि हमारे किसान जो है सालों भर काम करते हैं, तो क्या कहेंगे? Our farmers work throughout the year. कहा जाए कि मेरा परीक्षा नजदीक है इसलिए मैं रात भर पढ़ता हूं, तो मैं रात भर पढ़ता हूं क्या होगा? कहेंगे I study throughout the night. कहा जाए कि बच्चे दिन भर खेलते हैं, तो बच्चे दिन भर खेलते हैं क्या कहेंगे? चिल्ड्रेन प्ले, मतलब बच्चे खेलते हैं और दिन भर, तो कहेंगे throughout the day. कहा जाए कि मैं सालों भर परेशान रहता हूं, कहा जाए कि वह जो है महीना भर परेशान रहती है, कहा जाए कि मैं जनवरी भर परेशान था, मैं जनवरी भर व्यस्त था, तो जनवरी भर मैं व्यस्त था या मई भर व्यस्त था, तो व्यस्त का एकदम छोटा सा वर्ड बनाइए। मैं जनवरी भर व्यस्त था या कोई भी महीना रख दीजिए, तो कहेंगे कि I was busy, मैं व्यस्त था, और जोड़ दीजिए इसमें throughout जनवरी लिखिए, मई लिखिए, जो महीना में आप बिजी थे, व्यस्त थे, वो नाम लिख दीजिए। कहा कि मैं सालों भर व्यस्त था, तो कहेंगे I was busy throughout the year. एकदम आसान है गाइस, सेंटेंस भी बनाना आसान है और वर्ड भी बनाना आसान है। एक और मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि जो चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूं, ये चैप्टर मैं बहुत पहले बुक में लिख दिया था। मैं चाहता हूं कि आपको उधर भी ले चलूं ताकि आपको बुक पढ़ने के इंटरेस्ट बढ़े। मैंने यहां लिखा है कि throughout plus dot dot word भी बनाया है मैंने, करे कि throughout the life मतलब जीवन भर, करे कि throughout the day दिन भर, throughout the night रात भर। ये सारा वर्ड मैं आप लोगों को बता रहा था बोर्ड पर। आप खुद से वर्ड बनाइए और बोलिए। यहाँ मैंने कुछ जो है सेंटेंस भी मैंने बनाया है ताकि आपको हेल्प मिल सके। बुक मैं आप लोग को इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपके ऐप पर एक नहीं बल्कि पांच बुक अवेलेबल है और सारा बुक इतनी अच्छी जो है मटेरियल है, मतलब spoken का कंप्लीट किट है। अगर सारी बुक आप स्टडी कर लेते हैं तो आप नॉन स्टॉप ENGLISH बोलेंगे, बशर्ते कि आपको माहौल मिलना चाहिए। और मैं, मैं माहौल बताऊंगा कि कैसे क्रिएट किया जाता है, और एक दो क्लास मैंने ले भी लिया है माहौल पर। आप जो है मेरे ऐप पर चले आइए। ओके गाइस, देखिए यहाँ सेंटेंस कह रहा है कि मैं जीवन भर आपका ख्याल रखूंगा। ऐसे लोग वादे करते हैं, कस्में खाते हैं, प्रेमी एक दूसरे से जो है वादे करते हैं, शादी के वक्त पति पत्नी एक दूसरे से जो है कस्में खाते हैं कि मैं जीवन भर आपका ख्याल रखूंगा। तो क्या होगा अंग्रेजी? I will take care of you, मैं आपका ख्याल रखूंगा। कब तक? जीवन भर। तो कह रहे कि throughout my life. अगला सेंटेंस कह रहा है कि अमित दिन भर खेलता है। अभी मैं बता रहा था ना कि बच्चे दिन भर खेलते हैं, तो अमित हो सकता है कोई बच्चा हो जो दिन भर खेलता हो, तो कहेंगे कि अमित प्लेज, अमित खेलता है throughout the day, दिन भर। एक आ जाए कि साहिल रात भर पढ़ता है, तो कहेंगे Sahil reads throughout the night. Priyanka रात भर पढ़ती है, तो कहेंगे Priyanka reads throughout the night. अगला सेंटेंस कह रहा है कि आज के छात्र एवं छात्राएं रात भर एक दूसरे से मोबाइल पर बातें करते हैं। अभी मैं मोहब्बत की ही बात कर रहा था कि मोहब्बत का अंजाम बड़ी बुरा होता है, और देख लीजिए क्या करें कि आज के छात्र एवं छात्राएं रात भर एक दूसरे से बात करते हैं मोबाइल पर। तो इसकी अंग्रेजी क्या होगी? इस तरह का सिचुएशन आपके लाइफ में आता होगा, हिंदी बोलते होंगे, तो इस तरह का हिंदी का अंग्रेजी क्या होगा? आसान है, बशर्ते कि वर्ड हो और सेंटेंस बनाने का तरीका हो। जैसे अब कहेंगे मॉडर्न स्टूडेंट्स, मतलब आज के विद्यार्थी। कहेंगे कि आजकल की लड़कियां तो कहेंगे मॉडर्न गर्ल्स, कहेंगे आजकल के लड़के तो मॉडर्न बॉयज। जैसे होता है ना कि मॉडर्न फैशन, मतलब आज का फैशन। आज के नेता तो मॉडर्न लीडर्स, आज के शिक्षक तो मॉडर्न टीचर्स, आज की महिलाएं तो कहेंगे मॉडर्न लेडीज। इस तरह का जो है मॉडर्न से भी आप वर्ड बना सकते हैं। तो कह रहे कि modern students talk each other, मतलब आज के जो है छात्र एवं छात्राएं एक दूसरे से बातें करते हैं। कह रहा है कि ऑन द मोबाइल, मोबाइल पर throughout द नाइट, रात भर। अब खुद से सोचिए कि जब वर्ड बनाना आसान है, सेंटेंस बनाना आसान है, तो इंग्लिश बोलना आसान है या नहीं। इंग्लिश बोलना भी बिल्कुल आसान है, क्योंकि मैं किड्स को भी पढ़ाता हूँ, एडल्ट को भी पढ़ाता हूँ, जनरल ग्रामर भी पढ़ाता हूँ, कॉम्पिटिटिव ग्रामर भी पढ़ाता हूँ और साथ में 5 ई बुक देता हूँ। तो इसलिए मैं आपको इनवाइट कर रहा हूँ कि आप यूट्यूब पर भटकिए नहीं, बल्कि मेरे ऐप पर चले आइए, क्योंकि ऐप पर भी मैं बिल्कुल फ्री में पढ़ाता हूँ। अगर मेरा अंदाज सही लग रहा हो पढ़ाने का तो ऐप पर आइए, मैं आपको इनवाइट कर रहा हूँ। और 1 से 2 मिनट टाइम दीजिए, मैं थोड़ा सा ऐप के बारे में बता रहा हूँ। ओके, मेरी ऐप का नाम है guys English plus by Sanjeev Siwani. आप प्ले स्टोर पर जाइए और इसे डाउनलोड कर लीजिए। यूट्यूब पर भी सर्च मारिएगा तो आपको मिलेगा English plus by Sanjeev Siwani. जब इस ऐप पर जाइएगा तो आपको कोर्स मिलेगा जिसका नाम है FAMILY PACK ENGLISH सीखें। सोच सकते हैं कि जब कोर्स का ही नाम है FAMILY PACK ENGLISH सीखें, मतलब आपके परिवार का हर तरह का इंग्लिश का सॉल्यूशन दिया गया है। जैसे अगर आपके परिवार में कोई किड्स है तो उसके लिए यहां पर किड्स spoken है, मिलेगा उसको, किड्स ग्रामर मिलेगा, किड्स आईक्यू या प्रेजेंस ऑफ माइंड, मतलब किड्स का जो है आईक्यू कैसे डेवलप करेगा और उसका प्रेजेंस ऑफ माइंड जो है फास्ट कैसे काम करेगा, ये सारे कोर्सेज वहां आपको मिलेंगे। मतलब किड्स के लिए 3 कोर्स हो गया और किड्स के लिए यहाँ पर 2 किताब भी मिलेगा, मतलब 2 E-BOOKS.
आपको दो नंबर में मिलता है एडल्ट spoken. एडल्ट spoken मतलब अगर आपके परिवार में कोई बड़ा बच्चा है, वो स्टूडेंट हो सकता है, जॉब होल्डर्स हो सकता है, बिजनेस होल्डर्स हो सकता है, या इंग्लिश सीखकर विदेश जाना चाहता हो, वो पढ़ा लिखा हो या अनपढ़ हो, दोनों को मैं इंग्लिश सिखाता हूँ, पढ़े लिखे को भी और अनपढ़ को भी। That is called adult spoken. और आश्चर्य मत खाइए, आश्चर्य करने की जरूरत नहीं है। जब अनपढ़ आदमी हिंदी बोल सकता है तो इंग्लिश क्यों नहीं? सिखाने का तरीका होना चाहिए, जो मैं सिखाता हूं ऐप पर आइए। ओके, उसके बाद जो है आपको तीन नंबर में मिलता है general and competitive grammar. General grammar मतलब अगर आपके फैमिली में कोई मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन कर रहा हो, चाहे किसी भी बोर्ड से हो, Bihar board, UP board, state board या फिर जो है सीबीएसई हो, कोई भी बोर्ड हो, तो उसके लिए जनरल ग्रामर मैं पढ़ाता हूँ। प्लस अगर कोई कॉम्पिटिटिव की तैयारी करता है, जैसे railway, SSC, banking, NDA, air force, navy, उसके लिए यहाँ कॉम्पिटिटिव ग्रामर मिलता है। और इन सारे कोर्स को कवर करने के लिए आपको चार नंबर में मिलता है फाइव E-BOOKS, मतलब पांच किताबें मिलता है। और किड्स के लिए मिलता है दो किताबें। किड्स को जो दो किताबें मिलता है वो किताब नहीं बल्कि अंग्रेजी सिखाने का जादू है। और आपको जो पांच मिलता है वो भी समझिए कि spoken सिखाने का जादू है, मतलब spoken का कंप्लीट किट है। अभी मैं दिखा रहा हूं, घबराइए नहीं। जैसे ध्यान दीजिए, इस पर लिखा होगा नर्सरी टू यूकेजी, पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है, सिक्स इन वन। ध्यान से देखिए, ये प्री नर्सरी से यूकेजी तक के बच्चों को spoken और ग्रामर सब सिखाता है। और सिक्स और सिक्स इन वन का मतलब इसमें छह किताबें हैं, इंग्लिश है, हिंदी है, मैथ है, जीके है, एसएसटी है, और सारे सब्जेक्ट को spoken में कन्वर्ट कर दिया गया है। पहले देखिए इसमें कितना दम है, बुक ओपन करके देखिए, आपके ऐप पर यह अवेलेबल है। बुक नंबर टू जो वन से जो है फाइव तक के बच्चों को spoken और ग्रामर दोनों कवर करता है। ये जो है बुक नंबर थ्री जो फाइव से एट तक के बच्चों को ग्रामर और spoken दोनों कवर करता है। इस पर लिखा होगा पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है। ये जो है बुक नंबर फोर, इस पर भी लिखा होगा पुस्तक नहीं अंग्रेजी सिखाने का जादू है। ये एट से टेन तक के बच्चों को spoken और ग्रामर दोनों कवर करता है।
ये बुक नंबर फाइव spoken और ग्रामर दोनों कवर करता है टेन से ट्वेल्व तक के बच्चों को। और ये सिर्फ spoken और ग्रामर नहीं कवर करता है, ध्यान से देखिएगा इसको, news words and news headlines लिखा होगा, मतलब आपके बच्चों को अखबार पढ़ना भी सिखाता है। अखबार का हेडलाइंस कैसे निकालेंगे, नीचे का न्यूज़ जो पब्लिश रहता है उसको पढ़कर कैसे समझेंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारे ट्रिक्स दिए गए हैं कि हेडलाइंस कैसे निकालते हैं। ओके गाइज, इसलिए मैंने बताया कि ये spoken का कंप्लीट किट है। अब क्वेश्चन उठता है कि सर कोर्स तो बड़ी अच्छे हैं, इसका ड्यूरेशन क्या है और चार्जेस क्या है। तो मैं आपको इनवाइट कर रहा हूं, इसलिए मैं आपको बता दूं कि बिल्कुल फ्री में पढ़ाता हूं, इसलिए मैंने आपको इनवाइट किया कि मेरे ऐप पर चले आइए। ओके, जैसे इसका ड्यूरेशन है फॉर वन ईयर, मतलब एक साल का ड्यूरेशन है, एक साल का एक्चुअल प्राइस है नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपया। घबराइए नहीं, मैंने बताया कि फ्री में पढ़ाता हूं। ये नौ सौ निन्यानवे रुपया उसके लिए है जो कैपेबल है, जो दे सकते हैं। ये एक्चुअल प्राइस है इस ऐप का, इस कोर्स का। बट एक मैंने कूपन दे रखा है बीपीएल ओनली, ठीक जो है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे लिखा हुआ उसके जस्ट ऊपर जैसे इसको क्लिक कीजिएगा तो ये कोर्स हो जाएगा नौ सौ निन्यानवे का। सॉरी, जैसे इसको क्लिक कीजिएगा ये कोर्स हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ निन्यानवे रुपया का। लेकिन ये किसके लिए है? अपने देश के किसान भाई के बच्चों के लिए, मजदूर भाई के बच्चों के लिए, रिक्शा चलाने वाला, ठेला चलाने वाला, उनके बच्चों के लिए, रोड साइड में जो सब्जी बेचते हैं, फ्रूट्स बेचते हैं, गोलगप्पे बेचते हैं, भूजा बेचते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं, उनके बच्चों के लिए ये कूपन है। वो क्लिक कीजिए और 99 में जो है कोर्स ले लीजिए, जिसमें जो है गवर्नमेंट का टैक्स है और सौरव गांगुली इसका प्रमोशन करते हैं, तो सौरव गांगुली का चार्ज है। इसलिए मैंने आपको इनवाइट किया कि आप ऐप पर आइए, यूट्यूब पर भटकने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। ओके गाइस, और जो है घड़ी इशारा कर रही है, कल हम लोग फिर मिलेंगे। Thank you, have a nice day.